नमस्कार dear students and welcome to Current Affairs Booster season two session number 49। मैं हूं Sandeep Manudhane और हम आ गए हैं सेशन 49 पर। सेशन 60 तक जाएंगे और हमारा SEASON 2 कंप्लीट हो जाएगा। कैसे हैं आप? I hope आप पूरी तरह से स्वस्थ हैं, खुश हैं। कितनी भी चुनौतियां हों, अपने स्वास्थ्य का ध्यान तो आपको रखना ही है और अपनी खुशी का भी ध्यान आपको रखना है। It's all in the mind after all. प्यारे दोस्तों, बाबा जी is back. ये बाबा जी का ज्ञान तो कभी खत्म ही नहीं होता। बाबा जी कहते हैं, the beauty of an open mind is that it can hold mutually opposing ideas together simultaneously. अर्थात एक खुले दिमाग की सबसे बड़ी खूबसूरती ये होती है कि वो दो परस्पर विरोधाभासी विचारों को एक साथ अपने दिमाग में होल्ड कर कर कांस्टेंट इवैल्यूएशन कर सकता है। समझ में आई बात आपको? तो ये एक बड़ा खूबसूरत सा वाक्य है जो इंसान की मैच्योरिटी की तरफ भी इशारा करता है। इसका एनालिसिस आप अपने जीवन अनुभव से क्या समझते हैं, हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा कमेंट थ्रेड में। और एक बात बताऊं, जब भी आप कमेंट थ्रेड में कुछ बढ़िया एनालिसिस देते हैं या क्वेश्चंस का कंपाइलेशन या क्वेश्चंस के आंसर, उससे दूसरे सैकड़ों बच्चों का फायदा होता है, सैकड़ों पार्टिसिपेंट्स का फायदा होता है। तो please go ahead and do that. Thank you so much. Session को लाइक और शेयर तुरंत कर लीजिए और बाबा जी आते रहेंगे, ज्ञान लाते रहेंगे। दोस्तों, ये बड़ी अद्भुत कहानी है ज्योति कुमारी की। सोचिए अगर आपको और मुझे ये बोला जाए कि अपने पिताजी को साइकिल पर पीछे बिठाकर 1300 किलोमीटर गुड़गांव से तुम दरभंगा बिहार जाओ, साइकिल चलाते चलाते हाईवे पर, बीच में कहीं पांच छह बार तुमको कुछ कुछ दूरी पर लिफ्ट मिल जाएगी ट्रकों में, बट 900-1000 किलोमीटर तो बेटा तुमको चला के ही जाना है। आप में और हम में से कितने लोग हाँ बोलेंगे? मुझे नहीं लगता कोई भी बोल पाएगा। हम में ना तो इतना स्टेमिना है, ना हम में इतनी मेंटल शक्ति है। ये लड़की ज्योति कुमारी अपने बीमार पिता को साइकिल पर बिठा के गुड़गांव से दरभंगा ले गई। तो ऐसी बच्चियों को हम प्रणाम करते हैं और हम उन्हें सॉरी बोलना चाहेंगे, क्योंकि हमने पूरा सोशल मीडिया छान लिया, किसी ने भी ऑफिशियली सरकार की तरफ से इस बच्ची को सॉरी नहीं बोला। सब उसको साइकिलिंग का हीरो बनाने की बात कर रहे हैं। I found it very very strange. President Donald Trump की सुपुत्री इवांका ने इस लड़की के लिए लिखा, वाह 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 क्या अचीवमेंट है। मैं ये सोच रहा था कि मुझसे ही समझने में गलती हो रही है, कोई बच्ची मजबूरी में हजार किलोमीटर साइकिल पे लेके जा रही है, ये तो पूरे सिस्टम के लिए शर्म की बात है। Everybody seems to be celebrating it. तो मुझे लगता है मेरी समझ में कहीं कमी है, लेकिन I think as a society we owe an apology to her and many many like her. आपको क्या लगता है जरूर बताइएगा। उन्हें ऑफर आ रहा है और उन्होंने साफ बोल दिया कि अभी तो मेरा सारा ध्यान पढ़ाई लिखाई पर है, मुझे कोई साइकिलिंग में जाना नहीं है। ये खबर मैंने आज सबसे पहले आपके साथ इसलिए ली।
क्योंकि मैं वाकई कंफ्यूज्ड हूं कि क्या हमें इस बच्ची के इस ऑर्डियल को सेलिब्रेट जरा सा भी करना चाहिए। मुझे पर्सनली लगता है नहीं, लेकिन ठीक है, शायद बहुत से लोगों को लगता है कि हाँ हमें सेलिब्रेट करना चाहिए, परफेक्टली फाइन। तो ज्योति कुमारी एक ऐसी बेटी है जिसने अपने पिता को घर पहुंचा दिया, खुद भी घर पहुंच गई और अब पढ़ाई लिखाई में ध्यान देना चाहती हैं। क्या बात है, what a story of grit and determination, what a remarkable story. तो प्यारे दोस्तों, हमारा आपसे अगला सवाल, why is empathy and compassion in the society constantly on the decline? सोच समझ के जवाब दीजिएगा। तो श्रमिकों की बात चल रही है तो श्रमिकों पर ही बात कर लेते हैं। वैसे मैंने तपस्या की सीरीज में अभी एक पूरा डेढ़ घंटे का सेशन माइग्रेंट लेबर प्रॉब्लम पर अपलोड किया था। It's a very technical session, आपको बहुत मजा आएगा, जरूर देखिएगा। और देखा है तो आपको कैसा लगा बताइए। और अभी आपको बता दूं, मंडे को मेरा सेशन आ रहा है आरबीआई के लेटेस्ट पॉलिसी रिस्पॉन्स पर। आरबीआई ने अभी जो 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 अनाउंसमेंट किया, लंबा चौड़ा है पूरा खेल, डेढ़ घंटा लगेगा समझाने में, और उनका क्या असेसमेंट है आने वाले एक साल, दो साल, तीन साल का, मैं मंडे के मेरे तपस्या के सेशन में बारीकी से पढ़ाऊंगा, सेशन मिस मत कीजिएगा दोस्तों। तो माइग्रेंट लेबरर्स की बात चल रही है, प्रवासी श्रमिकों की। अच्छी बात यह है कि रेलवे फाइनली जाग उठा है, अपनी नींद से रेलवे जाग ही गया और अब वो कह रहे हैं कि जब तक जरूरत होगी श्रमिक स्पेशल ट्रेनें चलेंगी। हालांकि इन ट्रेनों में मजदूरों को जो खाना दिया जा रहा है उसके बहुत सारे वीडियोज आ गए हैं जिसमें कह रहे हैं कि कुछ कुछ ट्रेन में, सब में नहीं हो रहा होगा, कई जगह अच्छा भी दे रहे होंगे, सिर्फ दो ब्रेड की स्लाइस और एक लंबी हरी मिर्ची खाने में दी जा रही है। अब पता नहीं सच क्या है क्या नहीं, I am sure railways will take care. तो फिलहाल जो वी के यादव साहब हैं, रेलवे बोर्ड के चेयरपर्सन हैं, उन्होंने कहा है श्रमिक स्पेशल ट्रेन्स जिस दिन तक जरूरत होगी हम चलाते रहेंगे। फिलहाल दस दिन में छब्बीस सौ और चलेगी, लाखों लोगों को हम घर पहुंचाएंगे। बहुत बहुत बधाई इंडियन रेलवे को, देर आए दुरुस्त आए। उधर गुजरात में एक बड़ा इंटरेस्टिंग लीगल केस आया है भैया। एक और चीज आपको बता दें, भारत में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स होते हैं, संवैधानिक कोर्ट। संवैधानिक कोर्ट का मतलब होता है मेरे जो मूलभूत अधिकार हैं नागरिक के, उनकी रक्षा करने वाला कोर्ट। संवैधानिक मूल्यों में क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण मूल्य है मूलभूत अधिकार, chapter third of the constitution. तो any court which is mandated with protection of fundamental rights and some other very core fundamental issues of constitution will be called a constitutional court. समझ गए? वैसे भारत में सुप्रीम कोर्ट पूरी तरह से कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट नहीं है जैसे कि जर्मनी का है या अमेरिका का है, क्योंकि it also takes up other matters. Anyway, अब हुआ यह है कि एक inter state migrant workman act है 1979, आपको पता है ना, जिसमें कोई भी वर्कर कहीं से कहीं जाता है तो उसका पूरा रजिस्ट्रेशन होना, ये होना, वो होना, और वो वापस घर जाता है तो उसको पैसे मिलने चाहिए घर जाने के, वगैरह वगैरह।
तो गुजरात में बहुत सारे ऐसे लाखों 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 श्रमिक हैं, सूरत में अन्यथा, जो घर जा रहे हैं। तो अब जाने का पैसा रेलवे का कौन देगा, इसको लेके काफी डिबेट चल रही है। और ठीक है, ऐसी डिबेट होने में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो गुजरात हाईकोर्ट का यह कहना है कि भाई राज्य को ही पैसा देना पड़ेगा और या रेलवे इनका पैसा माफ कर दे। स्टेट गवर्नमेंट ने एक बड़ा तकनीकी मुद्दा उठाया, यह कहा कि भाई इंटर स्टेट जो माइग्रेंट वर्कमैन एक्ट है 1979, वो इसलिए लागू नहीं होता है क्योंकि इनमें से कई लोग किसी कॉन्ट्रैक्टर के जरिए नहीं आए हैं, अपने मर्जी से स्वतंत्र नागरिकों की तरह आए हैं। हाई कोर्ट ने स्पष्ट कर दिया है कि आज के हालातों में इस तरह की बात करना भी ठीक नहीं होगा, तो या तो आप पैसा भर दो और या रेलवे को बोलो इनको फ्री में लेके जाए, तो ये क्या यहाँ पे रह के मरेंगे? मतलब बिटवीन the lines उन्होंने यही कहा है। I hope you have understood. तो हाई कोर्ट्स ने इस पूरी pandemic में काफी प्रोग्रेसिव डिसीजंस दिए हैं। अलग-अलग हाई कोर्ट्स की जो कहानी आ रही है, which is actually quite relief and a breather if you understand what I am trying to say. तो मेरा अगला सवाल नोट करेंगे दोस्तों, what are the enabling provisions of the 1979 Interstate Migrant Workers Act? परीक्षाओं में अलग-अलग जगह ये सवाल बनेगा ही बनेगा, ध्यान रखना। ये कानून 1979 का जो कभी पालन जिसका कभी भी ढंग से हुआ ही नहीं पिछले 40 सालों में, ये अचानक से सुर्खियों में बना हुआ है क्योंकि अब इस स्थिति पर तो यही लागू होता है। प्यारे दोस्तों, membership हमारी यूट्यूब पर ऑन हो चुकी है। आपसे निवेदन है जरूर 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 हमारे यूट्यूब की जो पेड membership है वो आप लीजिएगा, उससे हमारी टीम को बहुत बहुत सपोर्ट मिल रहा है। सैकड़ों बच्चों ने ऑलरेडी ले लिया है। Thank you so much to everyone. इतना प्यार और समर्थन आपसे मिल रहा है, उससे हमें भी नए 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 सेशंस लाने की लगातार हिम्मत हो रही है। तो आप आएं और हमारे चैनल को आपने 4 लाख सब्सक्राइबर्स तक पहुंचा दिया, उसके बाद 1000 और जुड़ गए, लगातार जुड़ रहे हैं। Thank you so much. ये ज्वाइन का बटन जो दिख रहा है हर वीडियो के नीचे भी आता है, इसको यूज़ करें, और नहीं तो जो हमने यहाँ पर लिंक स्क्रीन पर दिखाई है ये देख के करें, आपको बहुत बहुत बढ़िया सर्विसेज मिलेंगी। ठीक है, thank you so much, thank you so much, thank you so much. प्यारे दोस्तों, ऑनलाइन कोर्सेज और हार्ड डिस्क के कोर्सेज PT's IAS Academy के फुल फ्लेजेड कोर्सेज अवेलेबल हैं, जानकारी लीजिए, एनरोल कीजिए। The spike is continuing. दुर्भाग्यवश अब जैसे जैसे समय आ गया है डी lockdown का, धंधों को, कामकाजी लोगों को फिर से व्यवसाय शुरू करने का, लोगों को अपनी नौकरी के लिए ऑफिस जाने का, इसी वक्त कोविड में अब हम अचानक से स्पाइक देख रहे हैं जो कि काफी फ्राइटनिंग है, लेकिन है। तो इसीलिए हेल्थ मिनिस्ट्री ने भी अब एडवाइजरी जारी करना काफी सीरियसली चालू की है। तो ये जो स्पाइक आई है दोस्तों, ये थोड़ा सा लोगों को अब डराने लगा है, क्योंकि अब आप जानते हैं 6700 केसेस निकल कर आ गए। तो एक्टिव केसेस 73,000 हैं, मौतें लगभग 3,900 के आसपास हो चुकी हैं, रिकवरी 10 में से 9 हो रही है। मैंने आपको पहले से बता रखा है कि 90% लोग तो रिकवर होकर घर जाएंगे ही ना, वो तो किसी को डाउट है ही नहीं। The problem is their management while they are infected, yes और नो।
उसके अलावा दोस्तों मौतों की खबर भी सामने है। तो overall the scenario is dicey और डी lockdown आ रहा है और उसमें इन्फेक्शन बढ़ रहे हैं, लेकिन अल्टीमेटली लाइवलीहुड के लिए लोगों को निकलना तो पड़ेगा ही, घर में तो बैठ के रह नहीं सकते हैं, तो प्रिकॉशन के साथ निकलें, यही कहा जा सकता है, ठीक है, हर स्तर पर। हमारा अगला सवाल नोट करें, Why is India witnessing a spike in infections and death rates when de lockdown is approaching? क्योंकि lockdown में तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए था साठ दिनों में, तो फिर ये बढ़ कैसे रहा है, सवाल ये है। हेल्थ मिनिस्ट्री ने एडवाइजरी जारी करके स्पष्ट कर दिया है कि जून और जुलाई के महीने अति संवेदनशील होंगे जहां तक कोरोना का सवाल है। नोवेल coronavirus इन्फेक्शन बढ़ेगा, इसीलिए आइसोलेशन बेड ऑक्सीजन के साथ वेंटिलेटर, आईसीयू सपोर्ट बहुत तेजी से स्केल अप करना है। बहुत सारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स को भी सरकार नेशनलाइज कर रही है, इन द सेंस की टेक ओवर कर रही है। पैरेलल में नीति आयोग का सरकारी अस्पतालों को प्राइवेट के साथ टाई अप करने का कार्यक्रम भी उतनी गति से चल रहा है। मतलब दोनों चीजें एक साथ चल रही हैं भैया, बहुत इंटरेस्टिंग है। लेकिन एक बात दुनिया भर में जो सबको समझ में आ गई है, pandemic से अगर आज की दुनिया में आप किसी को लड़ना है, क्योंकि अगला pandemic भी पांच साल बाद, दस साल बाद, बीस साल बाद आएगा तो सही। क्यों आएगा? क्योंकि हम जंगलों में तो घुस ही रहे हैं ना। अरे भाई, पिछले साठ दिनों में भारत के एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने जितनी वाइल्ड लाइफ क्लियरेंसेस दी हैं, फाइलों को हरी झंडी दी है, उतने प्रोजेक्ट घुसने वाले हैं जंगलों में। दुनिया भर में हो रहा है ना, ब्राजील में तो पूरे अमेजन को जला रहे हैं, कितना बड़ा व्यापक नुकसान हो रहा है। तो वायरस, बैक्टीरिया, फंगाई, इनको तो पाथवे मिल ही रहे हैं ना, मतलब अगला भी पांच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस सालों में आ ही सकता है। दुनिया भर में पब्लिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर ऑगमेंटेशन पर बल है। भारत को भी वो दिशा अपनानी ही होगी, क्योंकि अदरवाइज नुकसान बहुत ज्यादा हो जाता है ना। ये बात आप समझे कि नहीं? So this is how the whole thing works. I hope आपको ये समझ में आ गया। तो मेरा अगला सवाल नोट करें, What will be a long term health care management policy for India? एक सही पॉलिसी क्या होनी चाहिए? अब अर्थव्यवस्था को तेजी से गति देने का कार्यक्रम वित्त मंत्री महोदया कर रही हैं। हमने इनका पूरा का पूरा पैकेज का एनालिसिस हमारी तपस्या की सीरीज में दो घंटे का लेक्चर अपलोड कर दिया, बिल्कुल बारीकी से पढ़ लेना। कितने बच्चों ने पढ़ा है, कैसा लगा हमें कमेंट थ्रेड में बताएं। मैडम ये कह रही हैं कि जितने भी बैंक हैं, वहां के मैनेजर्स हैं, आप डरिए मत। CBI, CVC, CAG, Central Bureau of Investigation, Vigilance Bureau या विजिलेंस कमीशन और कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, ये जो तीन सी कहते हैं, इनको थ्री सीस कहते हैं, तो इनसे मत डरिए, आप तो लोन दीजिए। बड़ी इंटरेस्टिंग अप्रोच है। आ, ये अप्रोच के बहुत सारे पॉजिटिव हैं, लोगों को हिम्मत मिलेगी बैंक मैनेजर्स को कि चलो let us give credit as the government wants. साथ ही साथ जिसे बदमाशी करनी है उसको भी हिम्मत होगी कि चलो बदमाशी करो, थ्री सी कभी नहीं आएंगे। तो एक बैलेंस की आवश्यकता है।
बेसिकली क्रेडिट फ्लो बढ़ाइए, क्योंकि क्रेडिट फ्लो से ही इकोनॉमी बढ़ेगी। आप बहुत अच्छे से जानते हैं दोस्तों, अब इतने एनालिसिस आ चुके हैं कि आप और हम अब ये समझ गए कि डिमांड साइड बूस्टिंग बहुत छोटा है पैकेज में और एक्चुअली पूरा क्रेडिट और लिक्विडिटी बूस्टिंग के खेल पे सरकार चल रही है। ये सरकार की सोच है, सही है या गलत दो साल बाद पता चली जाएगी। एक जो बहुत अच्छा और इंटरेस्टिंग आर्टिकल मैंने पढ़ा वो ये कि 2007 की ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस जो अमेरिका के हाउसिंग सेक्टर से निकली और सारी दुनिया को उसने रैवेज किया, उसका एक बहुत बड़ा कारण था उसके पिछले सात सालों में मैसिव क्रेडिट क्रिएशन, जब लोगों में रीपे करने की एबिलिटी नहीं थी। ये रिस्क भारतीय व्यवस्था के लिए कुछ हद तक धीरे-धीरे क्रिएट हो सकती है, क्योंकि सारा पुश क्रेडिट क्रिएशन पे है फिलहाल, लोगों के हाथ में तो कैश आया नहीं है ज्यादा। इसका हमने सेपरेट एनालिसिस दे दिया है। मेरा अगला सवाल नोट करें, what is the moral hazard in pushing the idea that the three C's, the three C's will not trouble bank managers? ये बहुत अच्छा सवाल है, इंटरव्यू वगैरह में एक अच्छा इंटरव्यूअर ये पूछेगा। प्यारे दोस्तों, आरबीआई के ऊपर कल मैं आपको डेढ़ घंटे का पूरा सेशन दूंगा, फ्री सेशन होगा तपस्या का, Youtube channel पर हमारे। जरूर जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज्वाइन भी करें membership में, हमें बहुत खुशी होगी। जितनों ने ज्वाइन किया है बहुत बहुत मजा आ रहा है सबको। हम सब मिलकर आगे बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं। आरबीआई का मैं पूरा एनालिसिस कल दूंगा, फिलहाल सिर्फ इतना बोलूंगा, आरबीआई जो कुछ कर सकता है वो ऑलरेडी कर चुका है। फिर से उसने रेपो रेट और गिराए हैं, वो लिक्विडिटी को पुश करना चाहता है। तीन महीने का लोन मॉरेटोरियम और बढ़ा दिया है ताकि कंपनियां डूबे नहीं, स्पेशल सपोर्ट एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात दास साहब कह गए, उन्होंने जीडीपी का कोई एस्टीमेट दिया नहीं है, which means the new normal has arrived. देखिए, कुछ पूरे इकोनोमेट्रिक मॉडल्स होते हैं जीडीपी एनालिसिस के। अब जीडीपी की पूरी मात्रा ढूंढ के अगर निकालनी है कि अगले साल क्या होगी, दुनिया बदल गई, न्यू नॉर्मल आ गया, तो आरबीआई भी कहता है कि अभी हम नहीं बता सकते जीडीपी ग्रोथ क्या होगा, लेकिन नेगेटिव रहेगा इतना पक्का है। मतलब हमारा जीडीपी श्रिंक होगा 203 लाख करोड़ से हम कितना श्रिंक होंगे किसी को नहीं पता। एस्टीमेट कोई कहता है माइनस वन परसेंट ग्रोथ होगी साल भर की, कोई कहता है माइनस फाइव, कोई कहता है माइनस सेवन, हो सकता है ये माइनस टेन माइनस फिफ्टीन भी हो। जो भी होगी, चुनौती तो बहुत बड़ी है क्योंकि जॉब्स पर इसका असर डिसप्रोपोर्शनेटली खराब होने वाला है। कल का मेरा सेशन आप मिस मत कीजिएगा, तपस्या का फ्री सेशन है, रिलीज होगा, देख लीजिएगा। मेरा अगला सवाल नोट करें, Why is it often said that RBI has reached the limit of its stimulus measures already? प्यारे दोस्तों, ये जो माइग्रेंट वर्कर्स वापस गए हैं, ये तो बहुत खुशी की बात है। भारत सरकार ने इनके लिए मनरेगा में चालीस हजार करोड़ का आवंटन बढ़ा दिया है। ये इससे अच्छी खबर कुछ नहीं हो सकती। तो भारत सरकार साठ हजार करोड़ का इस साल बजट में था। अब 2020 का जो बजट एक फरवरी को प्रस्तुत हुआ था वो बजट पूरी तरह से निरर्थक हो चुका है और अब इस पैकेज के बाद उस बजट का कोई मतलब ही नहीं रहेगा। सरकार को ऑफिशियली नया बजट ले आना चाहिए। एनीवे, ये लोग वापस गए, मनरेगा को चालीस हजार करोड़ और है, और मेरा ये मानना है कि अगले मार्च तक सरकार एक लाख करोड़ और उसमें डालेगी। इतना भयंकर स्ट्रेस आने वाला है। तो जैसे ये झारखंड की केस स्टडी आई है, झारखंड की केस स्टडी में ये बताया, they have actually interviewed the migrant labourers who have gone back. तो कोई मुंबई से, कोई दिल्ली से लौट लौट के झारखंड पहुंचा है। उन लोगों से पूछा जा रहा है कि भाई अब आप आगे क्या करोगे, तो बहुत सारे एंगल्स निकल कर आ रहे हैं। कई लोगों का कहना है कि हम मनरेगा का लाभ लेना ही नहीं चाहते हैं, क्योंकि हम तो वहां महीने का अट्ठारह हज़ार बीस हज़ार कमाते थे, अब यहाँ मनरेगा में सिर्फ पाँच या छह हज़ार कमाने के लिए थोड़ी आए हैं। The point is they don't have a choice, क्योंकि दूसरा काम इतनी आसानी से रिलेटिवली लेस इंडस्ट्रियलाइज स्टेट जैसे कि झारखंड वगैरह में एकदम से तो काम मिलेगा भी नहीं ना, हर किसी को अपना ही कोई छोटा एंटरप्राइज शुरू करना पड़ेगा और उसके लिए कैपिटल और बहुत सारे इश्यूज होंगे। एक और चीज जो इसमें पता चली है कि many of them do not plan to go back in a hurry. ये इंटरेस्टिंग है और ये इंपॉर्टेंट है कि अगले दो, तीन, चार, पांच, छह महीने इनमें से बहुत से लोग अभी वापस जाने का नहीं सोच रहे हैं। इसका क्या मतलब? इसका मतलब है कि बड़े शहरों का हमारा रियल एस्टेट और कंस्ट्रक्शन का पूरा बिजनेस जो है उस पर ये एक्सटर्नैलिटी का, ये लेबर एक्सटर्नैलिटी का इंपैक्ट सिग्निफिकेंटली नेगेटिव होगा ही होगा। तो ये एक प्रॉब्लम आने वाली है, वो सबने एंटिसिपेट कर ही ली थी। So this is the big story of reverse migration. मेरा अगला सवाल नोट करें, to what extent will MNREGA alleviate rural stress over the next one year? अगर आपको हमारी सारी सेवाएं अच्छी लग रही हैं कृपया कंट्रीब्यूशन आने दें। बहुत बहुत धन्यवाद। प्यारे दोस्तों, अल्टीमेटली सिविल एविएशन को भी ओपन करना ही पड़ेगा। तो अब भारत में स्थिति यह है कि थोड़ा कोऑर्डिनेशन का इशू दिख रहा है सेंटर और स्टेट के बीच में। तो सेंटर चाहता है कि एविएशन ओपन हो, स्टेट्स का सबका अलग-अलग सोचना है। अब स्टेट को एकोमोडेट करके तो चलना पड़ेगा, क्योंकि कोविड की प्रॉब्लम को सेंट्रली तो मैनेज किया ही नहीं जा सकता है। इनफैक्ट बात सिर्फ स्टेट्स की नहीं है, मैं पहले दिन से बोलता आ रहा हूं, अर्बन लोकल बॉडीज को पूरी तरह इग्नोर कर दिया गया है। हमें हमारी इन चार हजार, साढ़े चार हजार अर्बन लोकल बॉडीज जिनको कितना आवंटन जाता है साल का, उनको पहले दिन से इस पूरे प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व किया जाना चाहिए था। धीरे धीरे वो इन्वॉल्व हुए, लेकिन बहुत समय लगा। वो पूरा मैन पावर जो है उसको और गहराई से इन्वॉल्व किया जाए। स्टेट गवर्नमेंट्स, अब सबका अलग अलग कहना है। कोई बोल रहे हैं कि चौदह दिन का क्वारंटीन करेंगे, अब कोई पागल ही है जो एक दिन की फ्लाइट लेके जाएगा चौदह दिन के क्वारंटीन में रहेगा। तो बेसिकली अभी थोड़ा समय डीक्लॉगिंग में लगेगा। आने वाले दो तीन महीने बहुत ट्रिकी होने वाले हैं। उस लाइट में ये जो ग्लोबल सजेशन है international air transport association IATA का कि एक इम्यूनिटी पासपोर्ट बनाया जाए, because लोगों के मन से अगर डर हटाना है तो कहीं ना कहीं आपको एक एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट पासपोर्ट के अलावा और लगेगा जिसमें यह बताया जाए कि भाई ये व्यक्ति अभी ये टेस्ट करा के आया और इसके पास इम्यूनिटी पासपोर्ट है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। देखिए, सिविल एविएशन एक साल में 2.7 ट्रिलियन डॉलर ग्लोबल जीडीपी जो कि पिचासी ट्रिलियन का था पिछले साल तक, उसमें कंट्रीब्यूट करता आया था। और दुनिया भर में लगभग ढाई से तीन करोड़ लोग एविएशन इंडस्ट्री में काम करते हैं। फिलहाल सब कुछ ठप पड़ा हुआ है। तो इतना जल्दी से ऐसा ठप होगा क्या जनवरी में किसी ने सोचा था? किसी ने भी नहीं।
ये एक क्राइसिस ऑफ अनप्रेसिडेंटेड प्रोपोर्शन है और इसको रिकवरी में एक से डेढ़ साल तो लगेगा ही लगेगा। And everyone understands it and there is no point, there is no point in really playing a blame game. The point here is देशों का कोऑर्डिनेशन अब बहुत जरूरी, क्योंकि एविएशन में तो दो देश इन्वॉल्व है ना, एक जगह से तो उड़ के इंटरनेशनल फ्लाइट वहीं तो लैंड करेगी नहीं। तो जैसे सेंटर स्टेट कोऑर्डिनेशन के इश्यूज भारत में हम देख रहे हैं, वैसे अलग-अलग देशों को एक प्लेटफॉर्म पे आके बात करनी पड़ेगी। लेकिन ग्लोबली हम क्या देख रहे हैं कि देश तो आपस में लड़ रहे हैं और बहुत ज्यादा एक्रिमनी है। ऐसे में एविएशन जैसी इंडस्ट्रीज का रीजुविनेशन उतना ही डिले हो जाएगा। तो मेरा अगला सवाल नोट करें, what are some of the basic steps to be taken to rejuvenate global aviation? Dhananjay Kumar Muzaffarpur से बहुत प्यारा Testimonial भेजते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। आप दिल्ली में इंडिया गेट के सामने खड़े हैं, क्या बात है, छा गए वही है ना भैया। और आपने बहुत सारी बातें लिखी हैं, प्यारी प्यारी बातें लिखी हैं और बहुत सारी विचारोत्तेजक बातें भी लिखी हैं। आपको हमारी तरफ से शुभकामनाएं आने वाले सालों की। पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए धनंजय जी। रवि भूषण गुप्ता पुणे से Testimonial लिखते हैं, बाकी बच्चे भी कृपया Testimonial की लिंक दी है, तुरंत लिखिएगा। आपने लिखा है कि मैं लगातार आपसे जुड़ा हुआ हूं और बहुत अच्छा लग रहा है, आपके 4 लाख सब्सक्राइबर हो गए। Thank you so much Ravi. आप एक IT professional हैं and he is learning and I am so happy Ravi that you have been with us for a long time. God bless you. खूब पढ़िए जीवन में खूब। बाकी बच्चे फटाफट आलस्य त्यागो और Testimonial लिखो। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री का कहना है कि हम लेबर लॉ डाइल्यूशन नहीं करेंगे। तो अभी 8 से 10 राज्यों ने कह दिया है कि we are suspending labour laws because we want more and more investment. ठीक है, तो उनकी भी एक मजबूरी समझ में आती है, हालाँकि उसका कॉन्स्टिट्यूशनल साइड बहुत डेलिकेट है और ये सुप्रीम कोर्ट में खारिज होना ही होना है, आप बहुत अच्छे से जानते हैं। लेकिन ठीक है, सरकारें अपने हिसाब से सोचती हैं। छत्तीसगढ़ अलग सोच रहा है। तो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश सिंह बघेल का कहना है कि हमारा राज्य श्रम अधिकारों को, श्रम कानूनों को हल्का करने के बारे में बड़ी क्लियर राय रखता है। We are not going to dilute labour rights. और उन्होंने पैरेलल में एक न्याय स्कीम का मिनी वर्जन भी लॉन्च किया है फार्मर्स के लिए। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है that different states in India have a different take on labour right. समझ में आ गया? मेरा अगला सवाल नोट करें। Why has the state of Chhattisgarh taken a very firm stand on non-dilution of labor rights? प्यारे दोस्तों, बाजारों की हालत थोड़ी सी खस्ता है, लेकिन जब बाजार खस्ता होते हैं तभी भैया बाइंग ऑन डिप्स का मौका भी आता है। आरबीआई ने कॉशन जारी किया है, आरबीआई ने कहा है जीडीपी ग्रोथ प्रोजेक्शन अभी दे नहीं सकता हूं, और उन्होंने ये भी कहा है आरबीआई ने कि भाई कॉन्ट्रैक्ट होगा ये पक्का है। तो भारत में 40 साल बाद पहली बार हम एक ऐसी स्थिति अब देखने वाले हैं जहां जीडीपी हमारा सिकुड़ने वाला है। ये तो अनथिंकेबल था ना कुछ सालों पहले तक। हम तो मान के चल रहे थे कि 7, 8, 9, 10% real GDP growth rate per annum is our right. Now we are for the first time in so many decades confronted with the reality that we may actually see a 5, 10, 15, 20% Shrinkage in real terms, which is a very fairly scary situation. Why scary? इस बात को समझिए। देखिए, बाजारों को सर्टेनिटी अच्छी लगती है, कंपनियों को सर्टेनिटी अच्छी लगती है। बाजारों में शेयर की प्राइसेस में अगर आपको दो महीने, छह महीने, बारह महीने की सर्टेनिटी दिखती है तो बहुत अच्छा लगता है। अब यहाँ सर्टेनिटी तो छोड़ो, रिस्क तो छोड़ो, यहाँ तो अनसर्टेनिटी का पिनेकल आ गया, because nobody really knows what will happen tomorrow. Covid tame होगा कि नहीं, वैक्सीन आएगी कि नहीं, और इसलिए मार्केट्स बहुत चौपी रहेंगे। तो जो लोग मार्केट से जुड़े हैं उन्हें बड़ा सावधान रहना चाहिए, क्योंकि प्रैक्टिकली किसी को भी पता नहीं है कि आगे क्या होने वाला है। और इसलिए अब तो समय के साथ ही सब ठीक होगा भैया। हमारा अगला सवाल नोट करें। What are the various turbulences that the markets across the world are going to experience over the next one year? Brazil की बहुत डरावनी कहानी है दोस्तों सामने जो आ रही है। जेयर बोल्सोनारो केवल एक राइट विंग प्रेसिडेंट नहीं है, वो बड़े वायलेंट भी हैं। उन्होंने अमेज़न में आग लगी, उसके बाद किसको गिरफ्तार किया? जो आग बुझाने जा रहे हैं, जो सिटीजन्स आग से लड़ने में मदद कर रहे हैं। अब जो लेटेस्ट खबर और अपडेट ब्राजील से आ रहा है, कोविड कंट्रोल करने में he has failed completely. America के बाद नंबर टू हो गया ब्राजील। और वो एक्सपर्ट्स को नफरत करते हैं। He doesn't believe in expertise, he doesn't believe in academics, he doesn't believe in anyone who gives him a sound reasoned reason to fight Covid. तो ब्राजील में कोविड हाथ के बाहर निकल गया है। यहां तक तो ठीक था, लेकिन right wing militias are on the loose. छोटे छोटे आर्म्ड गुट सीधी सीधी धमकियां जारी कर रहे हैं कि जितने जजेस हैं, प्रोसिक्यूटर्स हैं, मेयर्स हैं, इन लोगों के परिवार वाले हैं, बीवी बच्चे हैं, गोली से सबको उड़ा दो, क्योंकि ये हमारे राष्ट्रपति के खिलाफ बात करते हैं। अरे बाप रे बाप। और जो जेयर बोल्सोनारो के सपोर्टर्स हैं उनको बोल्सोनारिस्ता कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? बोल्सोनारिस्ता। ये लोग फेक न्यूज, हेट मैसेजेस से फ्लड कर दिया मीडिया को। और उसके अलावा एक गैंग है जिसका नाम है 300 ऑफ ब्राजील। ये जो 300 ऑफ ब्राजील है, इसने इनको जीतने में बहुत मदद की थी परसेप्शन बिल्डिंग में। ये 300 ऑफ ब्राजील मैदान में उतर आया है और ये कह रहा है कि अब हम लीड करेंगे इस पूरी एक्शन को। मतलब ब्राजील में तो भैया खुल्लम खुल्ला बोल रहे हैं, गोली मार भेजे में भेजा शोर करता है। पोर्टुगीज में बोल रहे होंगे, वहां की भाषा पुर्तगाली है, अब बम्बैया इस भाषा में तो बोलेंगे नहीं। भेजे की सुनेगा तो मरेगा कल्लू, समझ में आया ना आपको? वो गीत बॉलीवुड वालों ने बहुत सोच समझ के डाला था। उनको पता था कि बोल्सोनारो नाम का एक बहुत महान अहिंसक व्यक्ति, धार्मिक प्रवृत्ति का व्यक्ति एक दिन आएगा। मेरा अगला सवाल नोट करें। Why is Brazil sliding down the path of anarchy?
तो कोई बोल्सोनारो साहब को ये कोविड के 10 ट्रुथ पोर्चुगीज में ट्रांसलेट करके दे दो यार भैया, है ना, उनको बहुत ज़रूरत है। और आप लोग ध्यान रखिएगा, मेरा आपसे निवेदन पहले दिन से रहा है, उसके पहले कोरोना माता का प्रसाद ले लीजिए और साथ में go corona go, no corona no, corona माता शांत हो बोलना कंपलसरी है। जिन्होंने लाइक किया उन्हीं के लिए यार, तुम बाकी लोग चीटिंग करते हो, बिना लाइक के तुम हमसे ना, ये देखो खत्म हो गई हमारी बॉटल। हाँ अरे सर महीनों से बांट रहे हो, बॉटल खत्म नहीं हुई। बेटा ये पांचवी बॉटल खत्म कर दी है तुम्हारे चक्कर में मैंने, हाँ नहीं तो। तो दोस्तों दिसंबर 2021 तक तुम्हें बहुत सावधान रहना है, मेरी बात ध्यान से सुन लो, लाइटली मत लेना यार, नजर हटी दुर्घटना घटी यार गुरु। और तुम अनसेफ तो मैं अनसेफ, मैं अनसेफ तो तुम अनसेफ, हमारी डेस्टिनीज तो टाइड हो गई है टुगेदर, यस और नो। चलिए दोस्तों, तो membership आप लेंगे, मुझे पूरा पूरा यकीन है June and July will be fantastic. कल तपस्या का सेशन मिस मत कीजिएगा, इस हफ्ते में 3 रिलीज होंगे। 500 पेज का ये कंपाइलेशन है दोस्तों, लिंक नीचे कमेंट्स में है। हर सरकारी परीक्षा की तैयारी करने वाले अद्भुत। और हमारे डेली डाइजेस्ट में आप जानते ही हैं, डेली डाइजेस्ट आपको मिलता है हमारी साइट्स पर एनरोल करने के बाद, Current Affairs की साइट हो या हमारी सिविल्स तपस्या की साइट हो, आप एनरोल करें, आपको डेली डाइजेस्ट मिलेगा। तो उसमें ये सारे एडिटोरियल्स के लिंक्स इत्यादि मिलती हैं, पढ़िएगा, आपको मजा आएगा। तो आज के लिए इतना ही सेशन 49 में, कल हम सेशन 50 लेकर हाजिर होंगे। ये सीरीज हम पूरी 60 तक ले जाकर ही संपन्न करेंगे। अब आप Sandeep Manudhane को इजाजत दीजिए, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। नमस्ते, जय हिंद।